प्रिय दर्शकों नमस्कार। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL RSP में एपीआईक्यू एक लाइसेंसिंग ऑडिट संपन्न हुआ। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में सुरक्षित संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए सुरक्षित मानसून ड्राइविंग जागरूकता प्रारंभ। और SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा कुआरमुंडा पार्श्वाचल ब्लॉक के रत्ताखंडी सरकारी यूपी स्कूल में अतिरिक्त कक्षाएं निर्मित। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र का पाँच दिवसीय एपीआईक्यू एक लाइसेंसिंग ऑडिट सात जुलाई को संपन्न हुआ। कार्यपालक निदेशक वर्ग श्री एस आर सूर्यवंशी ने कार्यपालक निदेशक वर्ग सम्मेलन कक्ष में आयोजित उद्घाटन और समापन दोनों बैठकों की अध्यक्षता की। बैठकों में मुख्य महाप्रबंधक, विभागाध्यक्ष, सामग्री प्रबंधन, अनुसंधान और नियंत्रण प्रयोगशाला, इंस्ट्रूमेंटेशन, पीपीसी और एचआरडी जैसे संबंधित विभाग के प्रबंधन प्रतिनिधि और लेखा परीक्षक ने भाग लिया। श्री सूर्यवंशी ने लेखा परीक्षकों को उनके विस्तृत और सावधानीपूर्वक लेखा परीक्षा और लाइसेंसिंग के नवीनीकरण के लिए RSP की सिफारिश करने के लिए धन्यवाद दिया। उन्होंने उठाए गए बिंदुओं का समयबद्ध तरीके से अनुपालन करने का भी आश्वासन दिया। लेखा परीक्षा प्रक्रिया में कार्यस्थल का दौरा और प्रबंधन प्रक्रिया, क्यूएमएस प्रक्रियाएं और एमआर संबंधित गतिविधियां, ग्राहक संबंधी प्रक्रिया, उत्पाद प्राप्ति की योजना और विनिर्माण और उत्पाद प्राप्ति प्रक्रिया का मूल्यांकन शामिल था। लाइसेंसिंग दायरे में four L double zero six eight का A P I five L प्रमाणीकरण और इसकी अनुरूपता स्थिति शामिल थी। ऑडिट का दायरा A P I five L P S L में लाइन पाइप प्लेन एंड का विनिर्माण अर्थात H F W M X seven zero और H F W R X seven zero pipe का गठन शामिल था। कार्यक्रम का संचालन महाप्रबंधक बी सुश्री चैताली दास और बिजनेस एक्सीलेंस विभाग की टीम द्वारा किया गया। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में इस सप्ताह एक सुरक्षित मानसून ड्राइविंग जागरूकता का कार्यक्रम शुरू हुआ। यह अभियान जनरल शिफ्ट में आने वाले बड़ी संख्या में कर्मचारियों को ध्यान में रखते हुए RSP के मेन गेट के पास और डिजाइन बिल्डिंग के पास जैसे महत्वपूर्ण स्थानों पर आयोजित किया जा रहा है।
अलग अलग विभाग बारी बारी से इस अभियान को चला रहे हैं। 4 जुलाई को डिजाइन बिल्डिंग के पास सुरक्षा इंजीनियरिंग विभाग द्वारा महाप्रबंधक प्रभारी सुरक्षा इंजीनियरिंग विभाग सुश्री आशा कार्था और महाप्रबंधक सुरक्षा श्री अवकाश बेहरा के नेतृत्व में यह अभियान चलाया गया। इसी तरह 6 जुलाई को न्यू प्लेट मिल के मेन गेट के पास अभियान चलाने का बीड़ा उठाया, जिसका नेतृत्व मुख्य महाप्रबंधक एनपीएम और एसपीपी श्री कार्तिकेय बेहरा ने किया। प्रबंधक एनपीएम एवं डीएसओ श्री सुमन कुमार ने अभियान के समन्वय में सहायता की। 7 जुलाई को अभियान को आगे बढ़ाने के लिए स्पेशल प्लेट प्लांट आगे आया। महाप्रबंधक प्रभारी एसपीपी डॉक्टर पी के पाढ़ी ने सुरक्षा इंजीनियरिंग विभाग के साथ और सहायक महाप्रबंधक एसपीपी एवं डीएसओ श्री एम एल बर्मन की सहायता से आयोजित कार्यक्रम में टीम का नेतृत्व किया। शनिवार यानी 8 जुलाई को बारी थी रोल शॉप की, जिसमें महाप्रबंधक प्रभारी roll shop Shri S R Mahapatra ने टीम का नेतृत्व किया। उप महाप्रबंधक रोल शॉप तथा डीएसओ श्री अनूप कुमार महापात्र और एएसओ श्री गौरीशंकर महापात्र ने अभियान का संचालन किया। अभियान का प्राथमिक उद्देश्य वर्षा ऋतु में सुरक्षित ड्राइविंग सुनिश्चित करना और सुरक्षा आदतों को विकसित करना तथा संगठन के भीतर एक मजबूत सुरक्षा संस्कृति को बढ़ावा देना है। इसके अलावा यह अभियान लोगों को ओवरटेक करने और लाल बत्ती का उल्लंघन करने से रोकने पर भी केंद्रित है। वर्षा ऋतु के दौरान ड्राइविंग टिप्स के साथ संदेश देने के लिए तख्तियां भी प्रदर्शित की गई थी। यह अभियान सभी को गीली सड़कों पर ड्राइविंग से जुड़े खतरों के बारे में स्मरण दिलाने और व्यापक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक एहतियाती कदम है। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र ने कुआरमुंडा पार्श्वांचल ब्लॉक के सुदूर गांव रताखंडी में सरकारी यूपी स्कूल में दो अतिरिक्त कक्षाएं प्रदान की हैं। मुख्य महाप्रबंधक नगर सेवाएं एवं सीएसआर श्री पी के स्वाई ने 6 जुलाई 2023 को स्कूल में आयोजित एक समारोह में नई कक्षाओं का उद्घाटन कर ग्रामीणों को समर्पित किया। इस अवसर पर महाप्रबंधक सीएसआर सुश्री मुनमुन मित्रा, प्रधान अध्यापक सरकारी यूपी स्कूल रतखंडी श्री सुशील कुमार बड़ाई, सहायक महाप्रबंधक CSR Shri TB Toppo, RSP के अन्य अधिकारी, स्कूल के शिक्षक, छात्र और ग्रामीण उपस्थित थे। इस अवसर पर बोलते हुए श्री स्वाई ने शहर और पार्श्वांचल ब्लॉक दोनों में शिक्षा के क्षेत्र में RSP के योगदान पर प्रकाश डाला। उन्होंने छात्रों को जीवन में उत्कृष्टता प्राप्त करने के लिए स्कूल के दिनों से ही एक लक्ष्य बनाने और उसके प्रति पूरी ईमानदारी और समर्पण के साथ काम करने की सलाह दी।
श्री सुशील कुमार बड़ाइक ने सीएसआर कार्यक्रम के तहत अतिरिक्त कक्षों का निर्माण करके स्कूल के बुनियादी ढांचे में सुधार लाने हेतु RSP के प्रति हार्दिक आभार व्यक्त किया। कक्षाओं का निर्माण ईएससी कोष एंटरप्राइज सोशल कमिटमेंट फंड से 18 लाख रुपए की लागत से किया गया है। विशेष रूप से रताखंडी और आसपास के अन्य गांवों की शैक्षिक आवश्यकताओं को पूरा करने वाले स्कूल में 280 छात्रों के नामांकन के साथ आठवीं कक्षा तक ही है। पढ़ाने का सिलसिला अपेक्षाकृत कम संख्या में उपलब्ध कक्षाओं में किया जा रहा था। इन सब जरूरतों को देखते हुए RSP ढांचागत सुविधा के रूप में मदद के लिए आगे आया। उल्लेखनीय है कि RSP सीएसआर ने आदर्श ग्रामों, पुनर्वास कॉलोनियों, पार्श्वांचल गांव और औद्योगिक शहर में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कई पहल की है। यह राउरकेला के वंचित बच्चों के लिए एक निःशुल्क विद्यालय दीपिका इस्पात शिक्षा सदन चला रहा है। इसके अलावा कई विद्यालयों में मध्याह्न भोजन और दुग्ध आहार की व्यवस्था की गई है। स्कूली और व्यावसायिक अध्ययन के लिए छात्रवृत्ति का प्रावधान और बुनियादी संरचनाओं की सुविधा भी प्रदान की जाती है। और इसी के साथ हम आज के हिंदी समाचार को यहीं विराम देते हैं। नमस्कार।